नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज अड़तीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है। वर्तमान समय में ये अधिकारी हैं, सरकारी नौकरी में हैं और जानना चाहते हैं आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी। बचपन में एक समस्या हुई थी स्वास्थ्य के रिगार्डिंग, जिसकी दवाइयाँ आज तक चलती हैं। तो कभी-कभी वरीड भी हो जाया करते हैं क्योंकि स्वास्थ्य की समस्या आई थी, लाइफ टाइम दवाइयाँ चलेंगी। उसके बाद नौकरी वोकरी में कोई दिक्कत नहीं है, कमाई वमाई में कोई दिक्कत नहीं है, बस थोड़ा सा वरीड होना, मन में नाना प्रकार के द्वंद्व और दुविधाएं चलते रहना, कन्फ्यूजन्स रहना, डर लगा रहना, इस बात के लिए इन्होंने हाथ दिखाया। बाकी आगे की ग्रोथ के बारे में जानना है। जॉब है, अच्छे पद पर है, बड़े बड़े पद पर है, फिर भी थोड़ी सी धन के आगमन रहती ही है लोगों को कि मैं और पैसा कमा लूँ और परिवार के लिए कर लूँ, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तो सही कर्मों से, अच्छे कर्मों से ये ट्राई भी करते रहते हैं, इन्वेस्टमेंट वगैरह भी करते रहते हैं। तो ये जानना चाहते हैं कि कभी अचानक बल्क में पैसा आ सकता है क्या, क्या इनके हाथ पर यह योग बने हैं और लाइफ लाइन कैसी है, क्योंकि एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हुई थी बचपन में ही, तो कहीं ना कहीं लाइफ लाइन को लेके भी थोड़ा इनको कंसर्न है। तो आप बिल्कुल चिंता ना करें, आपके क्वेश्चंस को हम बड़ी गहराई पूर्वक सुनेंगे एवं बताएंगे। तो जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, तो इन्होंने अपनी ज़िंदगी पर जो भी मुकाम हासिल किया है वो अपने मेहनत के दम पर किया है, पराक्रम और समर्पण के दम पर किया है। ईश्वर की कृपा से धन की कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हिम्मत बहुत ज़्यादा है। तो सबसे पहले चीज़ मैं पॉजिटिविटी को देख लूँ और आपके द्वंद्व को दूर कर दूँ। आइए द्वंद्व को दूर करते हैं और लाइफ लाइन को देखते हैं, क्या लाइफ लाइन बता रही है, कैसी है ये लाइफ लाइन। अब प्रॉब्लम तो बड़ी थी, लेकिन जीवन रेखा इतनी एक्यूरेट है ना इनकी, जीवन रेखा इतनी बढ़िया है ना कि ऐसे व्यक्ति के लिए कहावत है कि जब इतनी सुंदर लाइफ लाइन होना तो ऐसे व्यक्ति मौत के मुंह से भी निकल के आ जाते हैं, क्योंकि इनकी आयु बड़ी लंबी होती है। और जिनको जाना होता है ना, उनके लिए बस एक छोटा सा बहाना होता है कि उनको जाना था, वो चले गए, क्योंकि एक छोटी सी बहाना वाली बात है। कोई व्यक्ति बैठे बैठे भी चले जाते हैं, कोई व्यक्ति खड़े खड़े भी चले जाते हैं, बहुत तरह की बातें होती है। ईश्वर ना करे किसी परिवार के मेंबर के साथ ऐसा कुछ घटना हो, लेकिन मैं एक बात बता रहा हूँ, जब आपका टिकट कटता है तो कोई बचाने वाला है नहीं, और जब ऐसी जीवन रेखा हो तो बहुत बहुत कम केसेस में ही जातक की अल्पायु मानी जाती है। तो क्या है वो? एक ज़बरदस्त जीवन रेखा, बड़ी कमाल की लाइफ लाइन, इतनी एक्यूरेट, इतनी एक्यूरेट। मैं किसी व्यक्ति का आयु नहीं जानता, लेकिन अपने अनुभव के दम पर बता रहा हूँ, इतना जो हाथ मैंने देखा है, देखता ही रहता हूँ। तो जब बड़ी जीवन रेखा होती है ना, तो हम लंबा आयु जरूर बता सकते हैं, और ये भी नहीं बता सकते बड़ी जीवन रेखा के बाद कि आप डेफिनेट लंबी लंबा बचोगे, लेकिन ये भी श्योर है कि अगर लंबी लाइफ लाइन है तो उसका कुछ मतलब है, वो आपकी लंबी आयु को ही बताता है।
अब देखो इस जीवन रेखा पर ना कंटिन्यू प्रगति की रेखा और लाइफ लाइन पर चार चाँद लगाने वाली रेखा, इसको भी हम कहते हैं जिस रेखा को अभी हम ड्रॉ कर रहे हैं, ये कंटिन्यू प्रोग्रेस लाइन है। तो ये आपका प्रश्न ही है, मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत होनी है। हाँ, दवाइयाँ लेना है या आपका भाग्य था, डेस्टिनी था, तो कुछ राहु रेखा भी था, हेल्थ लाइन भी थोड़ी टूटी टूटी है, तो वो तो चलो ठीक है, वो तो हो गई बात, लेकिन मुझे आगे के लाइफ लाइन में कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। और एक समय के बाद लाइफ ज़्यादा स्मूथ दिख रही है, मतलब पैसा ज़्यादा आएगा ना, आप ज़िंदगी को अभी नौकरी में ही स्मूथ अभी भी आपकी लाइफ है। अब आप ज़िंदगी को स्मूथ कब समझेंगे? जब आपकी मनोकामना पूरी हो, जितना आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं उतना धन लाभ आपको हो जाए, जिसके लिए प्रयास कर रहे हैं उतना धन लाभ आपको हो जाए, तभी तो आप मुख्य रूप से खुश रहेंगे। अब इसके बाद देखा जाए तो एक ज़बरदस्त दिख रही है ये मंगल रेखा। अब मंगल रेखा ना बड़ी कारगर रेखा होती है, बड़ी महत्वपूर्ण रेखा होती है। ये लाइफ लाइन के बल को इंक्रीज करती है, डेफिनेटली करती है, ना कि तो बात ही नहीं है। तो बहुत जबरदस्त मंगल रेखा। अब लाइफ लाइन को सपोर्ट करने के लिए एक नया बात बता रहा हूं आपको, भाग्य रेखा का भी काफी महत्व होता है। और इनकी भाग्य रेखा देख लो, चंद्रमा से गई है, बड़ी अच्छी गई है, पॉजिटिविटी आगे भी दिख रही है, यहाँ भी गई है, और यहाँ से मुझे दिख रहा है भाग्य रेखा में कोई समस्या नहीं, बहुत बेहतरीन। कहीं कहीं जगह पर नेगेटिव एक्सपेंसेस है, थोड़ा सा माइंड में द्वंद्व और दुविधाएं चल सकती है, बस इतना ही। इसके बाद देखा जाए सूर्य रेखा बड़ी अच्छी है, अधिकारी बनाने वाले चिन्ह तो थे ये सब ब्रांचेस सूर्य रेखा के बड़े टैलेंटेड हैं आप, और ये वाली भी एक ज़बरदस्त आपकी दिखने वाली फिश शाइन, आगे भी सूर्य रेखा बेहतर चल रही है। अगर इसके बाद देखा जाए तो ये वाली भी आपकी भाग्य रेखा बड़ी शानदार है। और ये कुछ यात्रा के लाइन से जातक की यात्राएं विशेष करके होती है, घर से थोड़ा दूर ही ये रहते हैं। उसके बाद देखा जाए तो यहाँ से भी एक सूर्य रेखा निकल के आगे बढ़ रही है। तो सूर्य रेखा बड़ी है, अधिकारी के रूप में सफलता को तो बता ही रही थी, और ये अधिकारी है ही वर्तमान समय में। यहाँ से भी देख लो, बढ़िया सूर्य रेखा है, बढ़िया सूर्य रेखा, ये एकदम जबरदस्त मानो। बुध पे खड़ी रेखा है, दिमाग तेज है, पैसा कमाने आता है। अगर मैं प्लानिटरी कंडीशंस की बात कर लूँ तो वो भी दिखा दूँ। ये एक स्क्वायर साइन बृहस्पति पर है, शुक्र काफ़ी बढ़िया है, दोनों मंगल बढ़िया है। जिस व्यक्ति का शुक्र इतना बढ़िया हो ना, पत्नी पक्ष से भी धन लाभ होता है। पत्नी भी वर्किंग हो सकती है, इनकी वाइफ भी हो सकती है, या अभी नहीं है तो हो जाएंगी। दोनों मंगल बढ़िया है, चंद्रमा अच्छा है, मतलब लगभग लगभग प्लैनेट्स ठीक है, अच्छी राज्य कारक अवस्था है, कंफर्टेबल लाइफ रहती है, कंफर्टेबिलिटी में किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत नहीं है। चलो जी, ये तो हो गई पॉजिटिव बात। अब बात करते हैं नेगेटिव। आखिर इनके ज़िंदगी में परेशानी क्यों आई, आखिर इनके ज़िंदगी में परेशानी क्यों आई और आगे आ सकती है कि नहीं, और अभी क्यों थोड़े से ये तनाव में है। अभी देखो क्या है ना, आपकी अभी चल रही है अड़तीस वर्ष की आयु, अगर गौर करेंगे तो अड़तीसवें वर्ष में एक कट है, ये नेगेटिव एक्सपेंस वाला कट है, ये कोई पॉजिटिव एक्सपेंस वाला कट नहीं होता। इसमें क्या होता है ना कि थोड़ा सा फाइनेंशियल स्टेबिलिटी डमाडोल हो जाती है, मतलब आपके खर्च ज़्यादा हो जाते हैं कमाई के कंपैरिजन में मैं बात कर लूँ, सेविंग्स बहुत कम हो पाते हैं। तो ये एक स्थिति ऐसी बन जाती है जिस समय आप थोड़ा सा परेशान रहते हैं। जैसे अगर आपके जमा पूंजी खर्च हो जाए, ख़त्म हो जाए, तो थोड़ा परेशान रह सकते हैं, वही वाली बात होती है इस केस में।
चलो जी, ये तो होगी पहली बात। अब दूसरी बात ना, जीवन रेखा पर ना कुछ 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 राहु रेखाएं मुझे दिख रही है। तो ये राहु रेखाएं जातक को तनाव देती है, तनाव युक्त जिंदगी को बताती है, या फिर कह लो जातक तनाव लेते हैं। तो ये राहु रेखा का था केसेस और दूसरा भाग्य रेखा पर, यही दो नेगेटिव आपके नेगेटिव एक्सपेंस के योग थे, परेशानी के योग थे। इसके बाद अगर मैं बात कर लूँ तो बुध रेखा देखो क्या है ना, अगर बुध रेखा क्लियर हो तो वो वो मनी ट्रायंगल बना लेती है, बिजनेस लाइन बन जाती है। अगर वो क्लियर ना हो तो उसको टूटा हुआ स्वास्थ्य की रेखा मान लेते हैं। अभी आप ठीक से गौर करेंगे तो यहाँ पर एक रेखा ऐसे दिखी, बुद्ध रेखा का एक ब्रांच, यहाँ पर एक और दिखा आपको, और यहाँ से एक और दिखा, यहाँ से एक और दिखा। थोड़ी टूटी टूटी सी है, लेकिन इतनी टूटी भी नहीं है कि आप बहुत वरीड हो जाए। हाँ थोड़ी है, इसके लिए आप रेमेडी करो, अपना केयर करो, स्वास्थ्य का केयर करो, वो तो आपको ऑलरेडी करना है, वो तो आपको ऑलरेडी करना है। ये तो हो गई बात। अब बुद्ध रेखा जो है ना आपकी थोड़ी टूटी टूटी वाली कंडीशंस में है, ये इंडिकेट करती है कि ऐसे व्यक्ति को हल्की फुल्की स्वास्थ्य की, पेट वेट की प्रॉब्लम रहती है। अब जो आपको प्रॉब्लम होना था वो तो हो गया, जिसका ट्रीटमेंट चलना है वो तो चलने लगा। अभी इस पर आप केयर करके इसको ठीक कर सकते हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अगर यही रेखा इतनी बड़ी हो जाए ना तो ये बुद्ध रेखा का काम कर लेती है, डेफिनेटली ये बुद्ध रेखा का काम कर लेती है, जिसमें आपके ज़िंदगी पर पैसे आते हैं। वैसे आज भी आने के चांसेस है और आगे भी आने के चांसेस रहेंगे। चलो जी, ये तो हो गई इनकी पॉजिटिव बात और नेगेटिव बात। अब कोई खास नेगेटिविटी हाथ पर तो है नहीं, मुझे कोई वैसे कोई खास नेगेटिविटी इनके हाथ पर नहीं दिख रही। अब बात करते हैं आगे की तरफ कि अब जीवन रेखा क्या कुछ बता रही है, उसके लिए क्या उपाय करना है वो तो मैं पर्सनली बता दूंगा। लाइफ लाइन पर क्या कुछ स्थितियां मुझे दिख रही है उस विषय पर भी हम बात कर लेते हैं कि आगे की लाइफ कैसी रहेगी। तो काफ़ी इंडिपेंडेंट ख्यालात के व्यक्ति हैं आप और लगभग इंडिपेंडेंट आप सत्रह साल की आयु से हो जाते हैं। कुछ प्रोग्रेस लाइन था जो प्रगति को बताती है, ट्रायंगल्स है जो नेगेटिविटी को दूर कर रही है, और एक बहुत ज़बरदस्त राहु रेखा चौदह पंद्रह वर्ष के आसपास था, बहुत खतरनाक, बहुत प्रॉब्लमेटिक। और एक दिक्कत के योग थे आपके अट्ठारह वर्ष में, मतलब चौदह से लेके आप अट्ठारह उन्नीस साल तक परेशान ही रहे, कह लो तो आप इक्कीस साल तक परेशान रहे। इक्कीस के बाद एक देखो बाईस में तरक्की, फिर एक तेईस में तरक्की, फिर यहाँ पर एक पच्चीस में तरक्की, छब्बीस में तरक्की, फिर एक दिक्कत आपके लगभग अट्ठाईस में है, फिर एक लगभग आपके तीस में है, बत्तीस में, उसके बाद तैंतीस में तरक्की फिर थी, पैंतीस में थी, फिर देख लो आप आपके लगभग अड़तीस के आसपास भी एक तरक्की है, हल्की सी अड़तीस उनचालीस के आसपास राहु रेखा है, उपाय दूंगा। चालीस इकतालीस में तरक्की है, बयालीस में है, फिर देख लो एक और तरक्की आपके पैंतालीस में, जीवन रेखा ठीक है, एक बड़ी यात्रा है आपके लगभग उनचास में, फिर यहाँ पर ट्रायंगल्स है उनचास से लेकर लगभग लगभग साठ तक, साठ के बाद भी लाइफ लाइन बहुत ज़बरदस्त है। तो लाइफ लाइन तो मुझे बड़ी दिख रही है, ये सब भी यात्रा के योग है, मुझे वैसे कोई दिक्कत नहीं दिख रही है। अब होनी को कोई टाल नहीं सकता, लेकिन इस लाइफ लाइन में होनी तो अच्छा ही बताया जा रहा है, वही वाली बात है, होनी अच्छा ही बताया जा रहा है, लेकिन हम किसी को आश्वस्त नहीं कर कर सकते उसके आयु को लेके, लेकिन इतना जरूर बता सकते हैं कि ये लाइफ लाइन बढ़िया है।
अब मंगल रेखा है तो थोड़ा कॉन्फिडेंस मन में और जनरेट होता है और कॉन्फिडेंस आता है मन में, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। चलो जी, ये तो हो गई पॉजिटिव बात, नेगेटिव बात उनके क्वेश्चन। तो आगे की ज़िंदगी आपकी ना मूल रूप से लगभग चालीस के बाद ना स्मूथ हो जानी है। अब बात करते हैं इनके हथेली के जनरल अध्ययन की तरफ, और भी जो जो चीज़ें हैं वो मैं बता देता हूँ, समझा देता हूँ। तो ये आ गया स्क्वायर स्पाम, मध्यम एज का सफलता को पाते प्लैनेट्स अच्छे कंडीशंस में राज्यों कारक हथेली, कंफर्टेबल लाइफ रहती है, कंफर्टेबिलिटी में कोई दिक्कत नहीं है, बचपन से ही कंफर्टेबल रही है, वैसे बचपन से ही कोई धन की दिक्कत नहीं रही होगी। गुलाबी धन को अट्रैक्ट करती है, जब भी धन की आवश्यकता हो जिंदगी पर आ जाता है, बेहतरीन थंब है, स्ट्रॉन्ग इच्छा शक्ति है, यवा आकृति चाहिए भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगी। डिजायर्स के बड़े अच्छे लाइन है, बहुत महत्वाकांक्षी और जबरदस्त थंब है, व्यक्तित्व शानदार है, ईमानदार प्रवृत्ति के हैं आप, ईमानदारी में कोई भी समस्याजनक बात नहीं है। उसके बाद देखो समझदारी के लोग काफ़ी अच्छी, बहुत समझदार प्रवृत्ति के हैं। फिंगर पर ये लाइन्स इंडिकेट करे ऐसे व्यक्ति दिल के बड़े अच्छे होते हैं, दिल में कोई किंतु परंतु नहीं किसी के लिए। अटेंड करे अच्छी धार्मिक आस्था, सैटर्न फिंगर लंबी है, काफ़ी मेहनती है। सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहा है, बुध फिंगर फर्स्ट फरेंस के ऊपर है, तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज भी बहुत प्रबल है। फिंगर लंबे करे अच्छी क्रिएटिविटी, अच्छी समझदारी डेफिनेट डेफिनेट रूप से होती है। उसके बाद देखा जाए बृहस्पति बहुत बढ़िया है, बहुत समझदार है, बहुत समझदार। ये सब भी देखो लाइन्स है, कुछ स्क्वायर है। बत्तीस के बाद अच्छा जीवन रहा है, थोड़ी सी यश प्राप्ति में कमी सामान्य रूप से, ये नॉर्मल है, इसको लेकर चिंतित भी नहीं रहना। थोड़ा सा वरीड आप जरूर होते हैं, ये लाइन वरीडनेस को दर्शाता है। साथ थोड़ा पैनिक होता है, यहाँ से दबाव है तो काफ़ी मेहनती है। ज़बरदस्त भाग्य रेखा ज़िंदगी के लास्ट तक, तो भाग्य बहुत ज़बरदस्त है, शार्प है। आपका लाइन ऑफ एजुकेशन भी बहुत शानदार है, सूर्य रेखा बड़ी अच्छी है, गुणी है और पैतृक संपत्ति का अच्छा साथ मिलेगा। आगे भी सूर्य रेखा बेहतर है। ट्रायंगल ये आपकी फिश जैसी आकृति अभी थोड़ा सा बनी नहीं है, बनेगी तो आपको बल्क में पैसा देगी। चालीस के बाद चांसेस है आने के। ज़बरदस्त आपकी भाग्य रेखा आगे भी चल रही है। यहाँ से भी एक ट्रायंगल प्रॉपर्टी के योग को बता रही थी। हालांकि प्रॉपर्टी छत्तीस वर्ष के बाद ही ऐसे लोगों की बन जाती है, चूंकि स्क्वायर था बृहस्पति पर, ये थोड़ा नेगेटिव एक्सपेंस का योग था, उसके बाद की भाग्य रेखा बड़ी बेहतर। हाँ, कुछ कुछ ट्रायंगल यहाँ से भी बन रहे हैं, तो दो प्रॉपर्टी तो आपका डेफिनेटली दो तीन प्रॉपर्टी बनेगा, क्योंकि अड़तीस के बाद भाग्य रेखा बेहतर है। बुध पे खड़ी रेखा है, दिमाग तेज है, सन मरकरी अच्छी बुद्धि वेग से कार्य करते हैं। दोनों मंगल बढ़िया है, हाईली एनर्जेटिक, पराक्रमी, समर्पित, इसमें कोई डाउट नहीं है। कभी हार नहीं मानते, कभी पैनिक नहीं होते, और पैनिक होने के बाद भी सो नहीं करते, चूंकि मंगल आपका बहुत बढ़िया है, बहुत एनर्जी है। आज उसी एनर्जी पराक्रम के दम पर आप बड़ी से बड़ी समस्याओं को झेल रहे हैं, आपको कोई समस्या नहीं हो रही है। लोगों को देख के यह बिल्कुल नहीं लगेगा कि आपको कोई बीमारी भी है। मंगल बहुत बढ़िया है, प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। सूर्य रेखा ये मान लो आप बहुत बढ़िया टैलेंटेड है, उच्च अधिकारी तो बनना ही था। बुध पर ये लाइन्स ना यात्राओं को बताती है, जिंदगी पर यात्राएं और बदलाव होता रहेगा। चंद्रमा बढ़िया है, चंद्र पर यह रेखा यात्राओं को बताती है, चंद्रमा बढ़िया है, पैसे की फ्लो अच्छी रहेगी, शेयर मार्केट रियल एस्टेट से धन लाभ के योग भी है, क्योंकि मंगल और चंद्रमा दोनों बढ़िया है। शुरुआती दौर से भाग्य रेखा बेहतर नहीं थी, एक समय के बाद बढ़िया थी और एक समय के बाद आपके लगभग अट्ठाईस के बाद बहुत ज़बरदस्त है।
कुछ बुद्ध रेखा के ब्रांचेस थोड़ी टूटी टूटी है, तो ये इंडिकेट कर रही है ऐसे व्यक्ति को हल्की फुल्की स्वास्थ्य की प्रॉब्लम बनी रहती है, तो केयर करेंगे ठीक हो जाएगा, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। जीवन रेखा बहुत शानदार, आयु दीर्घायु, ये कुछ यात्रा के योग है। बाकी ये भी लाइफ लाइन के ही ब्रांचेस समझ लो मंगल रेखा। मैं फिर कह रहा हूँ, मैं आयु के बारे में बोलता हूँ तो जीवन रेखा के कंडीशंस को देख के बोलता हूँ, मैं ईश्वर नहीं हूँ। इस प्रकार की जीवन रेखा हंड्रेड परसेंट आपको बहुत लंबा आयु प्रदान करती है, काफ़ी केसेस में देखा गया है, उसी के आधार पर बातें की जाती है। मंगल पर ये लाइन्स है, ये इंडिकेट कर रही है ऐसे व्यक्ति थोड़ा टेंशन लेते हैं, टेंशन मत लिया करो, उपाय दूंगा। बाकी आपका मंगल बढ़िया है तो फिर तो इंसान पराक्रमी तो है ही, एनर्जेटिक तो है ही, लग्जरी सुख के प्रॉपर लाइन्स है, वो तो लग्जरियस लाइफ आपकी रहती ही है, ना कि तो बात ही नहीं है। थोड़ा स्ट्रेस का योग था, इंसान थोड़ा स्ट्रेस लेते हैं, थोड़ी स्ट्रेस रहती है, इस केस में स्ट्रेस का योग है। बाकी शुक्र प्रबल है, शादी के बाद भाग्योदय, पत्नी पक्ष से धन लाभ, बच्चे बड़ा कार्य करते हैं, शुक्र बहुत बढ़िया है, मंगल भी अच्छा है, तो लाइफ लग्जरियस ही रहती है, इसमें कोई डाउट वाली बात तो है नहीं। तो ये था इनका का पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। व्यक्तिगत रूप से मैं शास्त्र का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।